नमस्से, मैं हूँ सचिन गोयल और ईकुंजी चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर इस बैल आइकन को क्लिक कीजिए जिससे हमारा नया वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके मैं एक नैचुरोपैथे स्कॉलर हूँ आज के इस एपिसोड में हाइट को बढ़ाने के लिए कौन सी चार चीज़ें आपको खाने में सबसे ज्यादा यूज करनी चाहिए ये बताने जा रहा हूँ हाइट बढ़ाने के लिए अपनी डेली डाइट में सबी तरह के बीन्स जैसे की राजमा, चना, सोया बीन, लोविया, फ्रेंच बीन्स, मतर बगेरा को जरूर शामिल करना चाहिए बीन्स में प्रोटीन, विटामेंस, फाइबर और कार्बो हाइडरेट खोब होता है बीन्स खाने से ग्रोथ हार्मोंस इंक्रीज होने लगते हैं, जिससे तेजी से हाइट बढ़ने लगती है इसलिए सबी तरह के बीन्स को चाहे अंकुरित करके या चाहे सबजी बनाकर अपनी डेली डाइट में जरूर शामिल करें पालक हाइट को इंक्रीज करने में बहुत मददगार होता है पालक ग्रोथ हार्मोंस को एक्टिवेट करता है जिससे हाइट तेजी से बढ़नी चाल हो जाती है इसके साथ ही पालक में केलशियम, आयरन, विटामिन्स और फाइबर खूब होते हैं जो बोड़ी की ओवरल हेल्थ के लिए बहुत जरूरी है इसलिया पालक को कच्चा ही सलाथ की तरह या फिर सबजी बनाकर खाइए ताकि बोड़ी की ग्रोथ के लिए जरूरी सबी चीजें बोड़ी को मिल सकें और हाइट तेजी से बढ़ जाए ब्रोकली जिसे हरी फूल गोबी के नाम से भी जानते हैं आजकल सबजी की दुकाना पर आसानी से मिल जाती है ब्रोकली में कैलशियम और विटामिन के खूब होता है हमारी हड़ियों की लंबाई और मजबूती दोनों के लिए ही केलशियम और विटामिन के अच्छी मातरा में चाहिए होता है जो के वल ब्रोकली खाने से मिल जाता है इसके अलावा इसमें बहुत सारे मिनरल्स भी होते हैं जो पूरे शरीर की अच्छी ग्रोथ के लिए मददगार होते हैं। इसलिए रोज़ाना ब्रोकली को सलाद में जरूर शामिल करें। ब्रोकली के उपर का फूल जैसा दिखने वाला हिस्सा काट कर 50 ग्राम यानि लगबग एक कटोरी रोज़ाना सलाद में खाना चाहिए। इसे सलाद में कच्छा खाने से ये बहुत तेजी से फायदा करती है और हाइड तेजी से बढ़ने लगती है। तेजी से हाइड बढ़नी हो तो सोया बीन का यूज़ जरूर करना चाहिए। इसके लिए आप सोया बीन को कई तरह से यूज़ कर सकते हैं। वो growth hormones की कमी या heredity होती है। मैंने जो बातें इस वीडियो में बताई हैं उनसे growth hormones body में increase होने लगते हैं। इसलिए वीडियो में बताई गई चीज़ों को जरूर इस्सिमाल करना चाहिए ताकि height बढ़ सके। जिनको heredity के करण height कम है यानि जिनके मता-पिता की height कम है उनको भी इससे पूरा nutrition मिलता है और कुछ हद तक height बढ़ने में मदद मिलती है। आप healthy और happy रहें इनी wishes के साथ आपसे विदा लेता हूँ, अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा और आप इस वीडियो को अपने facebook पर भी share करेंगे ताकि आपकी help से आपके दोस्तों की भी कई health problems आसानी से solve हो सकें। दोस्तों, नीचे description में बहुत सारी बीमारियों के सरल घरेलू इलाज देखने के लिए links दिये गए हैं। उन्हें क्लिक कीजिए और उनसे लाब उठाईए। इसके अलावा आप भी किसी बीमारी का घरेलू इलाज जानने के लिए हमें इस वीडियो के कमेंट्स में लिख सकते हैं। हम उसे आप तक जरूर लाएंगे। ऐसे ही useful और interesting वीडियो देखते रहने के लिए आज ही हमारे चनल एकुन जी को free subscribe कीजिए।